तो इसके लिए ये देखिए मैंने स्टिचेस डाल लिए। इसके जो स्टिचेस डालेंगे फोर के मल्टीपल में प्लस एक फंदा एक्स्ट्रा। फोर के मल्टीपल का मतलब चार, फिर से चार, इस तरह से चार चार गिनते जाएं, लास्ट में एक फंदा एक्स्ट्रा चाहिए होगा। और सीधी तरफ से ये पैटर्न शुरू होगा और एट रोज़ में ये कंप्लीट हो जाएगा। तो बॉर्डर के बाद जो पहली सिलाई आएगी वो इस तरह से आएगी। ये देखिए यहाँ पे अब हम अपना सेकंड कलर ऐड कर देंगे। एक फंदा सीधा, तीन फंदे स्किप करेंगे और हमें इसी को बार बार रिपीट करना है। एक फंदा सीधा और तीन फंदे स्किप करेंगे, फिर से एक फंदा सीधा, तीन फंदे स्किप करें और लास्ट में एक फंदा सीधा। अब हमारी पैटर्न की सेकेंड रो है बैक साइड। एक फंदा ये उल्टा और एक ये वाला भी उल्टा, दो फंदे उल्टे बनाएंगे और एक फंदा स्किप करेंगे। अब ये फिर से, अब इस फंदे को छोड़ के यहाँ से रिपीट पैटर्न शुरू हो रहा है। एक फंदा उल्टा, तीन फंदे ये वाले उल्टे, ये देखिए, और एक फंदा स्किप करा। जो तीन फंदे हमने उधर से स्किप करे थे उसमें से बीच वाला फंदा स्किप होगा। अब तीन फंदे उल्टे, एक फंदा स्किप करा, लास्ट में दो फंदे बचेंगे, दोनों उल्टे। अब हमारी पैटर्न की थर्ड रो है फ्रंट साइड। पूरी सिलाई हमें सीधी सीधी बनानी है, निट ऑल द स्टिचेस। जब तक मैं ये सीधी सिलाई बनाती हूँ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन भी दबा दीजिए और दूसरों को भी शेयर करिए ताकि दूसरे जने भी इसको बनाना सीख सकें। अब हमारी पैटर्न की फोर्थ रो है बैक साइड। पूरी सिलाई उल्टी बनाएंगे, पर्ल ऑल द स्टिचेस।
अब हमारी पैटर्न की फिफ्थ रो है फ्रंट साइड। सेम वैसे ही बनानी है जैसे हमने फ़र्स्ट रो बनाई थी। एक फंदा सीधा, अब कलर चेंज हो गया यहाँ पे हमारा, और तीन फंदे स्किप करेंगे। तो हमें इसी को बार बार रिपीट करना है, एक सीधा, तीन स्किप करें, एक सीधा, तीन स्किप करें, फिर से एक सीधा, तीन सॉरी तीन स्किप करें, और लास्ट में ये फंदा सीधा। अब हमारी पैटर्न की सिक्स रो है, सेम वैसी बनेगी जैसे हमारी सेकंड रो बनी थी। दो फंदे उल्टे, ये वाला फंदा स्किप करेंगे। अब तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, एक फंदा स्किप करेंगे। ये जो तीन फंदे थे उसके बीच वाला फंदा स्किप करेंगे, एक, दो, तीन, स्किप करा, लास्ट में दो फंदे सीधे, उल्टे सॉरी। अब हमारी पैटर्न की है सेवन्थ रो है फ्रंट साइड, पूरी सिलाई सीधी बनाएंगे। अब हमारी पैटर्न की एट्थ रो बैक साइड, पूरी सिलाई हमें उल्टी बनानी है, पर्ल ऑल द स्टिचेस। तो अब ये देखिए, अब हमें फिर से फर्स्ट रो से शुरू करना है। अब चाहो तो इस कलर को भी यूज़ कर सकते हो, चाहो तो थर्ड कलर आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, मल्टी कलर में भी हम इसको बना सकते हैं। आ, इस कलर की जगह हर बार कलर हम चेंज कर सकते हैं। ये बीच में ये वाला मेन कलर रहेगा और बार-बार इस कलर को हम चेंज करके बना सकते हैं।
तो उम्मीद करती हूँ इस तरह से अगर हम अब फ़र्स्ट रो से दोबारा से शुरू करेंगे तो आठ सिलाइयों को जब हम रिपीट करते जाएँगे तो इस तरह से एक ये बड़ा सुंदर सा पैटर्न बन के रेडी हो जाएगा। उम्मीद करती हूँ आपको ये पैटर्न पसंद आया होगा, मेरे बताने का तरीका अच्छा लगा होगा। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। इसी के साथ इस वीडियो को एंड करते हैं और मिलते हैं एक नई वीडियो में।